हेलो एवरीवन, आज का नाश्ता थोड़ा सा अलग ढंग से और अलग ढंग से हमने बनाया है और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब, बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता है आज। तो यम्मी यम्मी नाश्ते को स्टार्ट कर लेते हैं, फटाफट बनाकर रेडी करते हैं। तो यहाँ लिया हमने एक कटोरी गेहूं का आटा और गेहूं के आटे से आज का नाश्ता बनेगा फ्रेंड्स, जो हेल्थी भी होगा, टेस्टी भी होगा और मज़ेदार भी होगा। नमक डाल दिया है, थोड़ी सी अजवाइन डाल दी है और अब डाला है इसमें थोड़ा सा तेल। तेल या घी दोनों ले सकते हैं आप, घी से भी नाश्ता उतना ही खस्ता बनेगा। तो बस आप एक बार इन्हें मिला लेंगे और मिला के अच्छे से मोइन इसमें लगा लेंगे और फिर हम गूंदेंगे इसका आटा। तो बस अब थोड़ा थोड़ा पानी लेंगे और इसका हम आटा गूंदेंगे। आटा हमें चाहिए बिल्कुल बीच वाला, जिसे बोलते हैं ना ही सॉफ्ट और ना ही टाइट, जो बीच का रहता है ना वो वाला चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी गिरेंगे और आटे को गूंदेंगे। तो फ्रेंड्स नाश्ते बहुत होते हैं गेहूं के आटे से, आलू से, लेकिन नाश्ते थोड़े से ना अलग अलग ढंग के हो जाते हैं, बनाने का तरीका भी अलग होता है और टेस्ट भी थोड़ा अलग हो जाता है। तो आज हम बनाने का तरीका भी अलग करेंगे और टेस्ट भी थोड़ा सा अलग करेंगे, जो बच्चों को बेहद पसंद आएगा, क्योंकि कुछ चीज़ इसमें ऐसी मिलाने वाले हैं जो बच्चों का बहुत फेवरेट होता है और नाश्ते की जान बना देता है। तो हमने ना यहाँ पर आटा गूंद लिया है और आटा देखिए बिल्कुल सही गूंदा है, ज़्यादा ढीला नहीं गूंदा है। और रख देती है हम इसे साइड में। तो अब लेंगे एक बर्तन और उसमें लेंगे एक आधा कटोरी गेहूं का आटा, आधे से भी कम लीजिए, कोई ज़्यादा नहीं लगता, थोड़ा सा ही लगता है। और डालेंगे कलौंजी और कलौंजी के साथ डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हम पहले भी डाल चुके हैं आटे में। और फिर डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, जिसे हम चिली फ्लेक्स बोलते हैं, और धनिया पत्ती डाल दीजिए भर भर कर। और अब इन्हें एक बार मिला लेंगे और अब डालेंगे इसमें पानी। तो पानी वही थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे और एक घोल हम तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाल लेते हैं और फिर एक घोल तैयार करके इसे भी रख देंगे हम साइड में। दो काम हमारे हो चुके हैं। अब आ जाते हैं हम तीसरे काम की तरफ। तो अब आ जाते हैं हम तीसरे काम की तरफ। लेंगे पैन, गैस ऑन कर देंगे, एक चम्मच हम इसमें तेल डाल देंगे, थोड़ा सा राई दाना डालेंगे और फिर डालेंगे इसमें थोड़ी सी हींग और फिर डालेंगे इसमें प्याज बारीक कटा हुआ लंबे लंबे स्लाइस में। और बस फिर अब क्या करेंगे, थोड़ी हरी मिर्च भी डाल देंगे, भाई तीखा खाना है हमें। और अब मिला लेंगे इन्हें, थोड़ा सा हमारा जो प्याज है भुन जाए तो फिर डालेंगे थोड़े बहुत मसाले इसमें। तीखा और चटपटा बनाने के लिए अपने हिसाब से मसाले डालिएगा, जैसे भी आप खाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इसमें सबसे पहले थोड़ा सा धनिया पाउडर और फिर डालेंगे आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर डाला है, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल देते हैं भाई। और अब डालेंगे इसमें कुछ नहीं, अब हम मिला लेंगे सीधा। अब मसाले डाले हैं तो भुनेंगे, फिर नहीं तो जल जाएंगे, तो फटाफट डाल देते हैं इसमें मटर। ये मैंने मटर, फ्रोजन मटर होते हैं वो लिए है। और अब डाला है मैंने इसमें आलू, एक ही आलू था, एक ही आलू से हम ये नाश्ता बना रहे हैं फ्रेंड्स। और अभी कुछ कुछ और डलेगा तो नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाला है।
एक आलू था उबला हुआ, उसको मैंने इसमें डाल दिया और मैं सोच रही थी कि एक आलू का क्या किया जाए, क्या नाश्ता बनाया जाए। फिर दिमाग में आया क्यों ना इसी नाश्ते को बना लिया जाए जो एक आलू से आराम से बन जाएगा। और हमने थोड़ा सा नमक इसमें और डाल दिया है, तो तीन जगह नमक गया है फ्रेंड, आटे में और घोल में और आलू में। तो थोड़ा थोड़ा नमक करके डालिएगा। और अब डाला है हमने यहाँ पनीर। पनीर भी थोड़ा सा ही था तो डाल दिया। तो दोनों को मिला के आज नाश्ता बनाने वाले हैं। और जो पनीर होता है ना, सबका बहुत फेवरेट होता है और बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। पनीर की आप कोई भी रेसिपी बना के दे दीजिए, कोई भी नाश्ता बना के दीजिए, बड़े शौक़ से खाते हैं। तो मैंने यहाँ थोड़ा सा पनीर था, एक आलू था, थोड़े से मटर थे, सबको मिलाकर यहाँ पर तैयार कर लिया है इसका मसाला जो बहुत ही मज़ेदार बनना है। तो चलिए अब आटे को भी देख लेते हैं। आटा भी काफ़ी समय से रेस्ट कर रहा था, काफ़ी समय तो नहीं, थोड़े समय भी रेस्ट कर रहा था, क्योंकि जब तक हमने मसाला तैयार किया तब तक ये रेस्ट कर रहा था। और अब बस एक बार हाथों से अच्छे से मसल लेंगे और अब छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ेंगे, क्योंकि अब बेलने वाले हैं इसकी हम पूड़ी। तो चलिए पूड़ी बेल लेते हैं फटाफट और बेलन लेंगे, बेलन की सहायता से बेल लेंगे फटाफट पूड़ी को। अगर चिपक रहा है ना तो थोड़ा सा आटा छिड़क लीजिएगा और फिर बेलिएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, बस पूड़ी हमको बेलनी है। देखिए हमने यहाँ पूरी साइज में इसको बेल लिया है। पूड़ी से थोड़ा सा बड़ा रखिएगा, थोड़ा सा बड़ा। अब जो हमने रखा था आलू का और पनीर का मसाला, वो इसमें डालेंगे। तो दो चम्मच मैंने यहाँ डाला है। और अब क्या करेंगे, और अपना मसाले को बीचम बीच में हम रखेंगे, यानी कि बीच में ले आएंगे थोड़ा चम्मच की सहायता से करते हुए। ये देखिए इस तरह से, ताकि जो डिज़ाइन है ना इक्वल सा आए। तो बस ले लिया है हमने, थोड़ा सा इसको सेट कर लिया है। और अब क्या करेंगे, पानी लगाएंगे। पानी लगाना भी बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। तो फ़िलहाल एक तरफ को ऐसे उठाकर हम फोल्ड करेंगे और वीडियो देख के तो आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा कि हमें कैसे बनाना है। तो लीजिएंगे पानी, ब्रश की सहायता से ऐसे कर लेंगे या फिर उंगली की सहायता से भी आप कर सकते हैं ऐसे लगाते हुए, क्योंकि उस वाले हिस्से को भी हमें फोल्ड करना है, इसलिए वहाँ भी पानी लगाना ज़रूरी है। तो जो हम घोल तैयार किए थे ना, उसको भी आप लगा सकते हैं, नहीं तो फिर पानी भी लगा सकते हैं। यहाँ देखिए ऐसे उठाना है और इसके ऊपर हमें इसे रख देना है। देखिए, और उंगली की सहायता से थोड़ा सा दबा देंगे ताकि चिपक जाए। और इसके जो इधर वाला हिस्सा है और इसको भी उंगलियों की सहायता से दबा देंगे इस तरह से लेकर, ताकि इधर से ये निकले नहीं। सेफ्टी बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि अगर तेल में जाकर ये खुल गया ना तो फिर आपकी मेहनत भी बर्बाद होगी, तेल भी ख़राब होगा और सुनना जो होगा वो अलग होगा। तो इसलिए थोड़ी सी आ, सेफ्टी से, थोड़ा सा ध्यान से, बेशक थोड़ा सा टाइम लगे लेकिन अच्छा रिजल्ट आता है। ये देखिए इस तरह से लेना है। अब यहाँ हमें पानी लगा देना है और इसको थोड़ा सा ऐसे फोल्ड कर देना है, ऐसे कर कर बैक साइड से, और दूसरे को भी उठा के इसके ऊपर लगा देना है। ये देखिए इस तरह से, बस ये देखिए कितना सुंदर सा डिज़ाइन बनकर हमारा रेडी हुआ है।
तो है ना, समोसा कचौरी को भी फेल कर देगा ये नाश्ता, बहुत ही टेस्टी बनता है, मज़ेदार बनता है। तो देखिए यहाँ पर जो घोल है, एक बार हमने चम्मच से इसे थोड़ा खोल लिया है और अब इसको इससे डालेंगे और चम्मच की सहायता से इसके ऊपर की तरफ थोड़ा सा हम कर देंगे धनिया पत्ती, जो भी हमने डाला है इसके ऊपर आ जाए थोड़ा सा। और देखिए ऐसे उठाएंगे हम, चम्मच या फोक किसी की सतह से भी आप कर सकते हैं। और ये देखिए दूसरा भी आपको करके दिखाती हूँ। तुरंत तुरंत करना है और तुरंत तुरंत तेल में डालना है। तो देखिए इस तरह से करना है और ऐसे उठाकर तो पानी एक्स्ट्रा है वो निकाल देंगे। और ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। तो बस अब क्या करना है, कढ़ाई में हमने तेल गरम पहले से ही रखा हुआ था और तेल ठीक ठाक से गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं है, मीडियम में गर्म है। और अब इसको ऐसे डाल देंगे हम एक एक कर कर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ हमने तीन डाल दिए हैं और जब एक तरफ ही सिक जाए और फिर ही पलटेगा, जब एक तरफ अच्छे से तल जाए तभी इसको पलटिएगा। तो देखिए अब उलट पुलट कर कर मीडियम फ्लेम में हमें इसे करारा होने तक तलना है। तो इस नाश्ते को आप कम तेल में भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो जैसे मैं इसको फ्राई कर रही हूँ, आप इसको कम तेल में उलट पुलट करके भी तैयार कर सकते हैं। तो है ना बहुत ही गजब सा नाश्ता। तो बिल्कुल आपको समोसे का ही टेस्ट इसमें मिलने वाला है। तो बस फ़र्क ये है कि समोसा हम मैदे से बनाते हैं और ये हमने थोड़ा गेहूं के आटे से बनाया है। तो आप यहाँ गेहूं के आटे की जगह मैदा भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए मैं गेहूं के आटे का नाश्ता की नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही थी, इसलिए मैंने यहाँ गेहूं का आटा लिया है। तो ये नाश्ता जो है ना सबको पसंद भी बहुत आएगा, क्योंकि इसमें पनीर भी गिरा है, आलू भी गिरा है, बच्चों का मन पसंदीदा भी गिरा है, तो सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए नाश्ता हमारा रेडी हो चुका है। केचप के साथ खाइए, चटनी के साथ खाइए या बिना उसके खाइए, मज़ा तो आने वाला है। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को अवश्य प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। और ये देखिए हमने तोड़ के दिखाया लाजवाब मज़ेदार नाश्ता। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में और वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।